इस वीडियो में हम गूगल ट्रांसलेट जैसी एक एप्लीकेशन बनाएँगे। बहुत ही सिंपल वर्जन होगा, एक लैंग्वेज से दूसरे में हम ट्रांसलेट कर पाएँगे। कुछ ही मिनट में ये एप्लीकेशन बन जाएगी। हम एक एक्सटर्नल एपीआई का यूज़ लेंगे इसके लिए। तो इनिशियली मैं N P X create React app से एक एप्लीकेशन बनाता हूँ, एम्प्टी React ऐप। एक बार ये एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद हम इसको ओपन कर लेते हैं और फिर यान स्टार्ट से मैं इसको स्टार्ट कर लूँगा। तो आपकी React एप्लीकेशन ओपन हो गई है, इसको मैं सीधे ओपन कर सकता हूँ वी एस कोड में। तो यहाँ पे मैं एम्प्टी कर लेता हूँ जो भी इनिशियल कोड था और उसके अलावा जो CSS है उसको भी मैं एम्प्टी कर लेता हूँ। अब मैं एक HTML स्ट्रक्चर बना रहा हूँ यहाँ पे। तो सेलेक्ट पुट करेंगे, ऑप्शंस पुट कर रहे हैं उसके अंदर। तो ये पार्ट होगा जहां हम एक लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे जिससे हम ट्रांसलेट करना चाह रहे हैं। तो फ्रॉम एंड टू दो लैंग्वेजेस होंगी, तो उसके लिए हम ड्रॉप डाउन यानी सेलेक्ट पुट करेंगे। तो मैं एक सेलेक्ट लिखता हूँ और उसके नीचे एक और सेलेक्ट हम पुट कर देंगे। तो किस लैंग्वेज से किस लैंग्वेज में हमको पुट करना है, तो यहाँ ऊपर मैं फ्रॉम लिख देता हूँ और बाद में मैं यहाँ पे टू लिख दूंगा। तो ये दो तो ड्रॉप डाउन हो गए। इसके अलावा दो इनपुट बॉक्स भी चाहिए होंगे जिसमें हम लिखेंगे कि कौन सा टेक्स्ट है जो ट्रांसलेट करना है। तो टेक्स्ट एरिया मैं उसके लिए बनाता हूँ। कॉलम्स और रोज आप पुट कर सकते हो अपने हिसाब से, जिससे कि टेक्स्ट एरिया एक पर्टिकुलर शेप साइज का हो जाए। ऐसा ही एक और कॉपी कर लेता हूँ, इसमें मैं आउटपुट दिखाऊंगा और फाइनली एक बटन बनाऊंगा मैं जिसको प्रेस करने पे ये पूरा ट्रांसलेशन हो जाए। तो इसको मैं ट्रांसलेट देता हूँ। तो इस तरह का कुछ लेआउट बना है, काफ़ी अच्छा तो नहीं दिख रहा, लेकिन अभी जैसे टेक्स्ट एरिया में भी कुछ गड़बड़ है। तो पहले तो मैं थोड़ी CSS चेंज करता हूँ। डिव में मैं पैडिंग दे देता हूँ सब डिव्स में, टेन पिक्सल ट्राई करके देखते हैं। तो अभी कुछ पैडिंग तो इसमें आई है। इसके अलावा मैं सेलेक्ट जो थे अलग से ऑप्शन बॉक्स, उसमें भी एक पैडिंग क्रिएट कर देता हूँ। तो पाँच पिक्सल पैडिंग दी। अब ये भी थोड़े ब्रॉड दिखाई दे रहे हैं। अभी टेक्स्ट एरिया में भी कुछ गड़बड़ है, यहाँ रोज़ लिखना होगा, रो नहीं रोज़ होगा। तो अब ये प्रॉपर दिख रहे हैं। तो एक मिनिमम लेआउट बन गया है और अब हम स्टार्ट कर सकते हैं अपने कोड से। तो मैं कुछ स्टेट वेरिएबल्स बना रहा हूँ जो हमको चाहिएंगे ही, जैसे कि टू, किस लैंग्वेज में आप ट्रांसलेट कर रहे हैं। तो फ्रॉम एंड टू इस तरह से दो स्टेट वेरिएबल मैं बना रहा हूँ। इनिशियली लैंग्वेज ब्लैंक रख सकते हो अभी के लिए, और यूज स्टेट को आप इंपोर्ट कर लो React से। ऐसे ही फ्रॉम, ऐसे ही इनपुट। तो इनपुट वो होगा जो टेक्स्ट एरिया जिसमें आप इनपुट टाइप करोगे, और ऐसे ही आउटपुट होगा जो ट्रांसलेटेड टेक्स्ट आपके पास दूसरे टेक्स्ट एरिया में दिखाई देगा। तो सेट आउटपुट उसको लिख देंगे। तो एक तरह से चार स्टेट वेरिएबल्स तो ये हो गए। इसके अलावा भी अगर कुछ चाहिएगा तो हम बीच में क्रिएट कर लेंगे।
अब ये एपीआई देखते हैं जो यहाँ पे लिब्रे ट्रांसलेट नाम से एक साइट है, उस पर आपको मिलेगी। तो लैंग्वेजेस की एक एपीआई, इसको एग्जीक्यूट करके देखो तो आपको यहाँ पे एक लिस्ट ऑफ लैंग्वेजेस जो भी अवेलेबल हैं इस सर्विस के पास वो मिलती है। तो ये इसका ये कर्ल यूआरएल है। कर्ल एक सर्विस होती है जिससे आप टर्मिनल में एपीआई चला सकते हो। तो उसका कर्ल इसने दे रखा है, उसी से हम अपना यूज़ कर लेंगे क्योंकि इसमें गेट रिक्वेस्ट के सारे पैरामीटर्स लिखे हुए हैं ऑलरेडी। तो कर्ल से हमको ज़्यादा मतलब नहीं, अगर आप कर्ल जानते हो तो ये चला के भी देख सकते हो, वरना हम सीधे एक्सियोस यूज़ करेंगे। तो यान ऐड एक्सियोस किया, एक्सियोस की जगह आप फेच भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं एक नया यूज़ केस दिखाना चाह रहा था आपको, तो एक्सियोस मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो एक्सियोस आपको एनपीएम की साइट पे मिल जाएगा। पहले भी हमने एक वीडियो बनाया एक्सियोस पे कैसे यूज़ करते हैं उसको। तो इसको आपको रिक्वायर करना होगा, यहाँ पे रिक्वायर कर सकते हो इंस्टॉल करने के बाद। इसका थोड़ा सा अलग है सिंटेक्स, तो वो आप ध्यान रखना, रिक्वायर करने का ये नॉर्मली वैसे रिक्वायर नहीं होता है। इसमें पोस्ट गेट रिक्वेस्ट और इस पर हमने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, तो अभी उन सब डिटेल्स में मैं वापस नहीं जाना चाहूँगा और हम यहाँ से सीधे देख सकते हैं। तो गेट हमको और पोस्ट शायद चाहिएगा तो हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यूज़ इफेक्ट हुक यूज़ करता हूँ और इसमें हम वो एपीआई कॉल करेंगे जिससे वो सारी लैंग्वेजेस आ जाएँ जो इस सर्विस के पास हैं, ताकि वो लिस्ट मैं ड्रॉप डाउन में दिखा सकूँ। तो एक्सियोस यूज़ करते हैं, एक्सियोस डॉट गेट, उसमें डायरेक्टली आप डॉट गेट मेथड यूज़ कर सकते हो। और इसमें ये यूआरएल पास करना होता है फर्स्ट पैरामीटर में, तो ये यूआरएल हम पास कर देंगे। इसके बाद एक्सियोस में आप ऑप्शंस पास कर सकते हो जिसमें हेडर्स पास करने होंगे। तो यहाँ कोई खास हेडर नहीं है, बट एक्सेप्ट एप्लीकेशन जेसन ये एक हेडर है, तो इसको रिक्वायर्ड है ताकि आपको जेसन में ही आउटपुट दे। तो ये हेडर हमने सेट कर लिया। और ये जो इसका आउटपुट होता है पूरे एक्सियोस का, ये आपको मिलता है एक प्रॉमिस की तरह। तो इसमें आप देन लगा सकते हो, तो जब भी डेटा आएगा वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा देन के अंदर। तो मैं इसको रिस्पॉन्स लिखता हूँ क्योंकि डेटा आगे भी हम यूज़ करेंगे वेरिएबल। तो कंसोल लॉग में इस रिस्पॉन्स को प्रिंट करके देखते हैं। तो यहाँ पे रीलोड करते हैं इसको एक बार फिर से, और इसमें आप देख रहे हो यहाँ पे काफ़ी सारे वेरिएबल्स आए हैं और डेटा के अंदर वो चीज़ें जो आपको चाहिए, जैसे 17 लैंग्वेजेस आ रही हैं जो ये सपोर्ट करता है, उनके कोड और नेम्स। तो रिस्पॉन्स डॉट डेटा में एग्जैक्टली वो पार्ट आ जाएगा। तो आपको ध्यान रखना होगा एक्सियोस से डेटा के अंदर आता है वो। तो यहाँ ये पूरी लिस्ट आ गई एक एरे में, कोड और नेम दो चीज़ें हैं हर ऑब्जेक्ट के अंदर। तो कोड भी यूज़ होगा, कोड कहाँ यूज़ होगा अभी हम देखेंगे जब दूसरी एपीआई हम एक्सप्लोर करेंगे। तो ये तो लैंग्वेजेस के लिए थी, एक ट्रांसलेशन की एपीआई है जो यहाँ पे स्लैश ट्रांसलेट और पोस्ट है। इसमें क्यू है इनपुट डेटा, सोर्स है जो सोर्स आपने कौन से लैंग्वेज से शुरू करना है ट्रांसलेट, मतलब जैसे इंग्लिश से हिंदी, इंग्लिश, और नीचे टारगेट में जिस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है, और एक एपीआई की। तो एपीआई की अभी यहाँ कुछ खास नहीं है, ये जो एक्स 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 लिखा हुआ है यही इनकी एपीआई की है और कुछ नहीं है। तो इसको एग्जीक्यूट करके भी आप देख सकते हो।
तो यहाँ पे ये इसका भी कर्ल यूआरएल दे देगा, तो ये यूआरएल भी आप चाहे तो कॉपी कर सकते हो और ऐसा ही हमको फॉर्मेट एक्सियोस से बनाना पड़ेगा। उससे पहले ये चीज़ें सेट तो करते हैं क्योंकि अभी हमको कुछ इनपुट चाहिए होंगे, इसमें चार इनपुट चाहिए जैसे आपको पता है, तो वो सारे हमारे पास होने तो चाहिए। तो मैं पहले ऑप्शंस नाम से एक स्टेट वेरिएबल बना रहा हूँ, इसमें हम वो सारे लैंग्वेजेस जो अभी एपीआई से आए थे वो पुट करेंगे क्योंकि वही हमारे ऑप्शंस हैं, उनसे ही हम ड्रॉप डाउन को पॉपुलेट करेंगे। तो मैं यहाँ पे सेट ऑप्शंस लिख देता हूँ और ये जो रिस्पॉन्स डॉट डेटा का एरे था वो पूरा उसमें सेट हो जाएगा। और इसी एरे से मैं ये सेलेक्ट के जितने भी ऑप्शन हैं वो मैप से जनरेट कर लूँगा, जैसा हम किसी भी React एप्लीकेशन में करते हैं। तो ऑप्शन से यहाँ कॉपी करता हूँ और यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। तो इसमें आप ध्यान देना कि वैल्यू में तो कोड होगा, कोड हम क्योंकि यूज़ करेंगे बाद में वो एपीआई जो आपने अभी देखी थी, और यहाँ पे नेम होगा ताकि आपको दिख जाए कौन सी लैंग्वेज है। तो ऑप्शन में कोड और नेम दो चीज़ें हमने देखी थी, आ रही थी एपीआई से, यही सेम सेलेक्ट हम दोनों जगह पेस्ट कर देंगे तो दोनों ड्रॉप डाउन में आ जाना चाहिए। रीलोड करते हैं और यहाँ पे आ गया। तो आप देख रहे हो दोनों में 17 डिफरेंट लैंग्वेजेस आ गई हैं फ्रॉम और टू में। तो अब आपके पास टू और फ्रॉम तो क्रिएट हो गए हैं। तो इनको जब भी आप सेलेक्ट करोगे तो आपके पास टू और फ्रॉम आ जाएंगे। अब यहाँ हमने एक गड़बड़ की है, लूप बना हुआ है, यहाँ हमको डिपेंडेंसी एरे बाहर लिखना चाहिए था। यूज इफेक्ट में हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें कि डिपेंडेंसी एरे ब्लैंक क्रिएट करें या उसमें जो रिक्वायर्ड ऑप्शन है वही पास करें। तो अब फ्रॉम और टू ये ऑप्शन तो आ गए, ये की वाला एरर आ रहा है, ये हमेशा ही आता है React में। तो आप यहाँ पे की में कुछ यूनिक वैल्यू, जैसे इसका कोड ही यूनिक है तो आप की में दोनों जगह पास कर दें तो उससे वो वार्निंग चली जाएगी। अब कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ये आ चुका है। अब इनको सेलेक्ट करते ही फ्रॉम और टू की वैल्यू चेंज होनी चाहिए, तो हम इस पर एक ऑन चेंज ऑपरेशन लगा देते हैं। तो ऑन चेंज इवेंट पे क्या होगा, सेट फ्रॉम, ये हमने ऊपर यूज स्टेट में बनाया था, तो टारगेट डॉट वैल्यू, यानी बेसिकली वैल्यू में क्या होगा, कोड होगा। यहाँ पे मैं दिखा भी देता हूँ, जैसे यहाँ पे फ्रॉम के आगे फ्रॉम की वैल्यू दिखेगी और टू के आगे टू की वैल्यू दिखेगी। तो सेट फ्रॉम और ऐसे ही सेट टू होगा। तो ये सोर्स और टारगेट एक तरह से यहाँ पे हमने फ्रॉम एंड टू लिखे हैं, तो दोनों हो गए हैं। अब चला के देखते हैं। इनिशियली ये ब्रैकेट खाली दिख रहा है क्योंकि हमने इनिशियल वैल्यू दी ही नहीं थी लैंग्वेजेस की, तो उसको भी इनिशियलाइज कर देते हैं यहाँ पे टू और इनका इनिशियल वैल्यू ई एन देते हैं जो कि इंग्लिश का कोड है। अब रीलोड किया, जैसे आपने जर्मन किया डी ई इसका कोड है, हिंदी किया एच आई इसका कोड है, तो कोड सेलेक्ट हो रहे हैं प्रॉपरली, यानी आपका ड्रॉप डाउन अब परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो अब टेक्स्ट एरिया पे आते हैं, हमको इनपुट भी चाहिए होगा ट्रांसलेशन के लिए। इसमें हम ऑन चेंज ले सकते हैं या फिर बेटर है ऑन इनपुट ले लो, जो कि लगातार आपका टेक्स्ट चेंज करता है। तो ऑन इनपुट में सेम प्रोसेस हम करेंगे, जो भी हमको टेक्स्ट मिलता जा रहा है E dot target dot value से उसको सेट इनपुट, जो इनपुट वेरिएबल हमने ऊपर हुक से बनाया था उसमें सेट कर देंगे।
तो इनपुट भी सेट हो जाएगा इससे। अब हमारे पास इनपुट भी है, टू भी है, फ्रॉम भी है, आउटपुट भी हम यहाँ सेट कर देते हैं। आउटपुट में एक्चुअली हमको उठाना नहीं है, आउटपुट तो जस्ट शो करना है, तो मैं वैल्यू में आउटपुट पुट कर दूंगा तो वो डिस्प्ले हो जाएगा। तो सारी चीज़ें बन गई है। फाइनली ये बटन को चलाना है तो उसके लिए हम एक ट्रांसलेट फंक्शन बनाते हैं। ट्रांसलेट फंक्शन का काम होगा उस एपीआई को कॉल करना जो हमने यहाँ पे देखी थी। तो ये सारी फील्ड्स होनी चाहिए, तीनों फील्ड तो हमने सेट कर दी है और एपीआई की इसकी फिक्स्ड है ही। तो ये कर्ल पोस्ट में यहाँ पेस्ट कर लेता हूँ, इसको ही रेफरेंस लेके हम अपना एक्सियोस सेट करेंगे। तो एक्सियोस डॉट पोस्ट और इसमें इसका यूआरएल अलग है, स्लैश ट्रांसलेट, ये पुट कर दिया। सेकंड ऑप्शन में होता है डेटा, तो ये ध्यान रखना, यहाँ पे डेटा दिया जाता है। अभी मैं थर्ड ऑप्शन दे रहा हूँ एक्चुअली, पहले हम हेडर सेट कर देते हैं। तो इसमें हेडर्स में एक तो यही है एप्लीकेशन जेसन, और दूसरा हेडर इसके आगे देखें, इसमें content type application X W W form U R L encoded है, तो ये चीज़ भी हम यहाँ पे पुट कर देते हैं। ये दोनों हेडर्स रिक्वायर्ड रहेंगे, तो जो एच के आगे है वो हेडर्स हैं। इस तरह से हमने हेडर्स दे दिए, फॉर्मेट कर देते हैं, तो ये प्रॉपर दो हेडर हो गए हैं। पोस्ट में एक डेटा भी चाहिए होता है, तो माइनस डी के आगे जो लिखा हुआ है, जो लास्ट में है, ये वाला पूरा डेटा है ऐसे का ऐसा, बट इस तरह से ये एम्परसेंड के बाद दिया हुआ है, तो I don't know ये डायरेक्टली नहीं चलेगा शायद। तो हम सेकंड में एक बार डेटा देके तो देखते हैं। तो यहाँ पे मैं एक ऑब्जेक्ट पुट कर देता हूँ और इसमें वो सारी चीज़ें होंगी। तो क्यू ये ले रहे हैं जो इनपुट है जो ट्रांसलेशन के लिए, तो इनके फॉर्मेट के हिसाब से करना होगा। है जैसे सोर्स है तो सोर्स पुट करना होगा, तो सोर्स के आगे हमारे केस में वो फ्रॉम है और टारगेट मतलब टू है, तो उस तरह से ही आप अपने वेरिएबल्स पुट करोगे। और A P I underscore की में उनकी फिक्स ही की है, तो आप कॉपी कर सकते हो, ये स्ट्रिंग की तरह यहाँ पुट कर दी। तो ये पूरा एपीआई हो गया। ट्रांसलेट फंक्शन को कॉल करना पड़ेगा कहीं पे, और इसके आगे एक देन लगा देते हैं पोस्ट में, क्योंकि रिस्पॉन्स आएगा तो रिस्पॉन्स को हम वैसे ही पहले यूज़ किया था, कंसोल लॉग में रिस्पॉन्स का डेटा दिखा देंगे। तो अब इस ट्रांसलेट को सही जगह लगा देते हैं यहाँ ट्रांसलेट बटन पे। तो ऑन क्लिक और इसमें ट्रांसलेट में ये पुट कर देंगे। तो अब ट्राई करके देखते हैं। ये ऊपर वार्निंग कुछ आ रही है, ये तो हम ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। अब इनको चेंज करते हैं, जैसे English to Hindi hello put करते हैं, ट्रांसलेट करते हैं। तो अभी कुछ एरर आ गया है, बैड रिक्वेस्ट, तो कुछ प्रॉपर नहीं चला है। नेटवर्क में जाके देखते हैं, ट्रांसलेट वाली में एरर आया है एपीआई में। यहाँ पे आप देखो तो सबसे लास्ट में जो फॉर्म डेटा है वो इस फॉर्मेट में ही गया है, तो आई थिंक प्रॉब्लम वही है कि इनके केस में जो डेटा दिखाया हुआ था वो जैसे एम्परसेंट के साथ दिखाया हुआ था, तो वैसा ये नहीं बना, ये तो जेसन की तरह ही जा रहा है। तो यहाँ पे आप एक्सियोस की ही डॉक्यूमेंटेशन में थोड़ा सर्च करोगे तो यूआरएल इनकोडेड ये वाला पार्ट मिल जाएगा। तो यहाँ ये बता रहे हैं कि अगर आपको यूआरएल इनकोडेड बनाना हो तो इस तरह से एक यूआरएल सर्च पैरम नाम का कंस्ट्रक्टर है वो यूज़ करना होगा। तो वो फॉर्मेट यूज़ करते हैं, हमारा डेटा सही से फॉर्मेट नहीं हुआ है, तो ये जो डेटा था इससे ऊपर इसको इनिशलाइज करेंगे। तो यहाँ ये पेस्ट कर देता हूँ मैं, और ये जो पूरा डेटा है वो उस तरह से पैरम्स में बनाना पड़ेगा। तो यहाँ क्यू है सबसे पहली चीज़ और उसकी वैल्यू है इनपुट, तो यहाँ पे इनपुट पुट करेंगे। दूसरा पैरामीटर सोर्स है, उसकी वैल्यू है हमारा फ्रॉम, और ऐसे ही एक और बनाना पड़ेगा पैरम्स डॉट अपेंड, उसमें हम पुट करेंगे टारगेट, और ये टू हो जाएगा, और लास्ट में एपीआई की आ जाएगी। तो ये इसको प्रॉपर फॉर्मेट में डेटा को कर देगा जिससे कि जो एक्सेप्टेबल है उनकी एपीआई के लिए। तो ये इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि वो जेसन एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं इनपुट में। तो यहाँ पे आप ये पैरम्स सीधे पास कर दो जो भी हमने यहाँ पे यूज़ किया है। वेरिएबल का नाम चाहे आप कुछ डेटा भी कर सकते थे। अब रीलोड करके देखते हैं, वापस से हेलो लिखते हैं, ट्रांसलेट किया तो अभी ट्रांसलेटेड टेक्स्ट में आउटपुट आ रहा है, ये लास्ट में आप देख रहे हो रिस्पॉन्स डेटा में, और यहाँ पे हिंदी में नमस्ते इस तरह से भी आ रहा है। तो यानी अब चीज़ हमारी चल गई है, और जो चीज़ हम पुट करना चाहते हैं उसका नाम है ट्रांसलेटेड टेक्स्ट। तो response dot data dot translated text को आउटपुट की तरह सेव कर देता हूँ। तो आउटपुट तो हमने पहले सेट कर ही दिया था वैल्यू में, तो ये इस टेक्स्ट एरिया में दिखना चाहिए। तो अब फाइनल रन करके देखते हैं। यहाँ हेलो किया, हेलो सेम लैंग्वेज में, फिर हिंदी किया, यहाँ नमस्ते आ गया। कुछ बड़ा टेक्स्ट करके देखते हैं, this is a great video, translate किया तो ये भी फाइनली ट्रांसलेट हो गया है। तो इस तरह से पूरा एक गूगल ट्रांसलेट का एक मिनी वर्जन बन गया। आप इसको और मॉडिफाई कर सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो कि रिवर्स भी चल जाए ये, बट वो सब बेसिक लॉजिक आपको समझ में आ गया है। तो ये बहुत ही एक छोटी सी एप्लीकेशन, फन एप्लीकेशन थी जो आपने React में एक एपीआई की हेल्प से बनाई।
तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।